नमस्कार और आप देख रहे हैं pal pal. कृषि मंत्री जेपी दलाल द्वारा कांग्रेस पर किसान आंदोलन को लेकर के मुद्दा बनाकर सत्ता हथियाने का आरोप लगाने वाले बयान पर कांग्रेस कार्य समिति के सदस्य और पूर्व पूर्व सांसद कुलदीप बिश्नोई का एक बड़ा बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि एक मंत्री को सोच समझ करके बयान देना चाहिए। मैं मंत्री जेपी दलाल के इस बयान की निंदा करता हूं। कुलदीप बिश्नोई ने कहा कि कांग्रेस देश की सबसे बड़ी और पुरानी पार्टी है। कांग्रेस ने हमेशा जनता के साथ और जनता से जुड़े हुए मुद्दों की आवाज़ उठाई है और कभी भी जनता की आवाज़ उठाने के पीछे अपना स्वार्थ नहीं देखा। पुलिस कमांडो भर्ती में घोटाले की खबरों पर कुलदीप बिश्नोई ने कहा कि haryana में सरकार नौकरियों में भ्रष्टाचार रोकने में नाकाम रही है। भ्रष्टाचार में केवल अधिकारी शामिल नहीं है बल्कि इससे भी ऊपर तक के लोगों का हाथ माना जा रहा है। इनकी नौकरियों में भ्रष्टाचार की जांच रिटायर्ड जज के नेतृत्व में होनी चाहिए। सरकार नौकरी देने की नहीं मंशा से नहीं काम कर रही है बल्कि खुद ही पेपर लीक करवाती है। जननायक जनता पार्टी के हिसार जिला अध्यक्ष पर महिला द्वारा रेप के आरोप लगाने पर तथा समय पर पुलिस द्वारा कार्रवाई नहीं करने पर कुलदीप बिश्नोई ने कहा कि कांग्रेस पार्टी पूरी तरह से पीड़िता के साथ है और सरकार से मांग करती है कि पीड़िता को न्याय मिलना चाहिए। कुलदीप बिश्नोई ने फतेहाबाद के रतिया में पूर्व कांग्रेस नेता एवं पूर्व चेयरमैन बूटा सिंह की प्रथम पुण्यतिथि पर श्रद्धा सुमन अर्पित करने पहुंचे थे। pal pal फतेहाबाद से राजेश भांभू की खास रिपोर्ट।
चमकाने का, इस पर क्या कहना सर आप?
देखिए, बहुत दुर्भाग्यपूर्ण बयान है। अगर किसी मंत्री ने ऐसा बयान दिया है तो मंत्री को सोच सोच समझ के और सही जवाब देने चाहिए। कांग्रेस पार्टी ने हमेशा जनहित के कार्य किए हैं और जनता की आवाज़ उठाई है। हमें कोई किसी को नाजायज़ इस्तेमाल से ढाल कर बनाने की इस्तेमाल, सबसे पुरानी, सबसे मजबूत और सबसे भरोसेमंद पार्टी कांग्रेस पार्टी। तो दलाल साहब की बयान की मैं निंदा करता हूँ। देखिए, सरकार अगर haryana के इतिहास में सबसे भ्रष्ट और निकम्मी सरकार कोई है तो ये भाजपा जजपा सरकार है। चौधरी भजन लाल जी भी तेरह साल मुख्यमंत्री रहे haryana सरकार में। एच पी एस सी उनके समय में भी थी, एक भी पेपर लीक नहीं हुआ क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम हुए। अब गैर संवैधानिक तरीकों से अपने चहेतों को फ़ायदा पहुंचाने के लिए ये सरकार कभी पेपर लीक करती है, नौकरी नहीं देनी हो तो जानबूझ के भी लीक करवा देती है, नौजवानों को भविष्य से खिलवाड़ करती है। तो इसकी जांच होनी चाहिए। कोई केंद्र को रिटायर्ड जज या मौजूदा जज इसकी जांच करे कि ये पेपर लीक कैसे होते हैं और किसकी सरपरस्ती किसकी है। एक सेक्रेटरी को पकड़ने से कोई मामला जब्त नहीं होने वाला है, रफा दफा वाली बात। जब तक ऊपर से आदमी को नहीं पकड़ा जाएगा तब तक सच्चाई सामने नहीं आएगी।
एक हिसार के अंदर जी गुजारा है जे जे पी का नेता, उसके ऊपर बलात्कार का आरोप लगा जी, लेडीज ने पुलिस वालों ने किसी ने भी उसके मामला दर्ज नहीं किया, उसने कोर्ट में जाके अपने अपील डाल के उसके मामला दर्ज किया, उस पर क्या कहना है?
हाँ, देखिए, सरकार अपराधियों को बचाती है और किसी पीड़िता को अगर इस प्रकार से उसके साथ नाजायज हुआ है तो निसंदेह उसको न्याय मिलना चाहिए और कांग्रेस पार्टी पूर्ण रूप से उनके साथ है।